नमस्कार दोस्तों, NK Monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। chanakya niti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। chanakya niti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, जीवन में कभी भी संतुष्ट नहीं होती ये तीन नाम वाली औरतें किस प्रकार से, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, पति पत्नी के बीच का ऐसा धर्म संबंध जो कर्तव्य और पवित्रता पर आधारित हो, इस संबंध की डोर जितनी कोमल होती है उतनी ही मजबूत भी। जिंदगी की असली सार्थकता को जानने के लिए धर्म अध्यात्म के मार्ग पर दो साथी और सहचरों का प्रतिज्ञाबद्ध होकर आगे बढ़ना ही दाम्पत्य या वैवाहिक जीवन का मकसद होता है। ये एक वैज्ञानिक तथ्य है कि शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक स्तरों पर स्त्री और पुरुष दोनों ही अधूरे होते हैं। दोनों के मिलन से अधूरापन भर जाता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि पति पत्नी के रिश्तों में मधुरता नहीं रहती, वो बस मजबूर बस एक दूसरे के साथ जीवन व्यतीत करते हैं। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कभी-कभी कई महिलाएं अपने पति से संतुष्ट नहीं हो पाती और इसी असंतुष्टि के कारण इनके बीच वाद विवाद बना रहता है। दोस्तों, सदियों से लोग इस सवाल से परेशान हैं कि औरतें आखिर चाहती क्या हैं। ये सवाल आम आदमी से लेकर मनोवैज्ञानिकों तक को तंग कर रहा है। इस पहेली के बारे में हजारों किताबें लिखी जा चुकी हैं, लाखों बार इस मसले पर बहस हो चुकी है। मर्द ही क्यों, खुद महिलाएं भी इस मसले पर अक्सर चर्चा करती पाई गई हैं। मगर इन लंबी चौड़ी चर्चाओं, हजारों किताबों और बरसों की रिसर्च के बावजूद औरतों की ख्वाहिश की कोई एक परिभाषा, कोई एक दायरा तय नहीं हो पाया है। वहीं कभी-कभी इस असंतुष्टि का कारण नाम के पहले अक्षर के प्रभाव की वजह से होता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी संबंध में ऐसे तीन नाम वाली महिलाओं के विषय में बताएंगे जो जीवन भर अपने पति से संतुष्ट नहीं हो पाती। नंबर एक, के नाम वाली महिलाएं। दोस्तों, के नाम वाली महिलाएं बेहद ही सहनशील और हिम्मती स्वभाव की होती हैं। ये अपनी जिम्मेदारी को बाखूबी निभाती हैं, लेकिन बात छिपाने की कला में काफी माहिर होती हैं। ये हमेशा चाहती हैं कि इनका पति हर काम इन्हें बताकर करे और अगर वो ऐसा नहीं करता तो ये नाराज हो जाती हैं और इनके बीच में तनाव पैदा हो जाता है। नंबर दो, ई नाम वाली महिलाएं। दोस्तों, ई नाम वाली महिलाएं प्यार की अत्यधिक चाहत रखती हैं। वो चाहती हैं कि उनका पति एक पल के लिए भी उनसे दूर ना हो। घर परिवार को ये अच्छे से संभालती हैं। इनके अंदर आत्मविश्वास की कोई कमी नहीं होती। इस नाम की महिलाएं अपने पति से संतुष्ट इसलिए नहीं रह पाती क्योंकि इनकी इच्छाएं कुछ ज्यादा होती हैं, जो पूरी ना होने की वजह से ये अपने पति से नाखुश हो जाती हैं।
नंबर तीन, यश नाम की महिलाएं। दोस्तों, यश नाम की महिलाएं बेहद ही हिम्मत वाली होती हैं और साथ ही अपने परिवार के प्रति निष्ठावान होती हैं। ये तारीफ की बहुत भूखी होती हैं और ये चाहती हैं कि इनके परिवार के सभी लोग इनसे संतुष्ट रहें, लेकिन ये किसी से संतुष्ट रहना नहीं चाहती। ये अपने पति के मुंह से हरदम अपनी तारीफ सुनना पसंद करती हैं और यदि गलती से भी इनके पति ने किसी और औरत की तारीफ कर दी तो ये पूरा घर सर पे उठा लेती हैं और हर छोटी-छोटी बातों पर अपने पति से काफी नाराज हो जाती हैं। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।